नमस्ते, एक बार फिर स्वागत करता हूँ आप सभी योग साधकों का इस वीडियो में। एक बार फिर से सूचना लेकर के आया हूँ। बहुत सारे लोग कहेंगे सूचनाएँ बहुत लेकर के आ रहे हैं आजकल, कंटेंट पढ़ाने पे ध्यान नहीं है शायद, ऐसा लगता है। लेकिन नहीं, कंटेंट को और भी रिलीवेंट तरीके से पढ़ाने के ऊपर ध्यान है, इसलिए सारी वीडियो आपको आपको आपके सामने लेकर के आ रहा हूँ, जिसमें मूलतः सूचनाएं ही होती हैं। आप पिछली चार पांच वीडियो मेरी देखेंगे तो सारी में सूचनाएं ही हैं कि हठ प्रदीपिका के कोर्स को आज लॉन्च हम कर रहे हैं, उसकी सूचना दूंगा। इससे पहले योग दर्शन का जो हमारा कोर्स चला पहला, फिर उस कोर्स की सफलता किस प्रकार चल रही है उसकी इंफॉर्मेशन दी। फिर कल दो दिन पहले ही हमने वीडियो डाला कि योग दर्शन का दूसरा सेकंड बैच हम लॉन्च कर रहे हैं। अब ये चौथा वीडियो है, ये हठ प्रदीपिका के लिए है। तो जो लोग हठ प्रदीपिका में इंटरेस्टेड हैं, हठ प्रदीपिका के मर्म को जानना चाहते हैं, हठ प्रदीपिका की भाषा को जानना चाहते हैं, हठ प्रदीपिका के योग के उद्देश्य को जानना चाहते हैं, हठ प्रदीपिका के काल में किस तरह की शिक्षाएं प्रचलित थी, किस तरह की चीज़ें थी, वो क्यों ऑथेंटिक थी और आज भी वो उतनी ही ऑथेंटिसिटी के साथ हमारे बीच में हैं, किस प्रकार से उनको अपनाया जा सकता है, किस प्रकार से विज्ञान की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है हठ प्रदीपिका, किस प्रकार से उसमें आसन का निरूपण है, किस प्रकार से कुंभक यानी कि प्राणायाम का निरूपण है, किस प्रकार से मुद्राओं का निरूपण है, किस प्रकार से नादानुसंधान की बात कही गई है, योग की परिभाषा क्या दी गई है, नादानुसंधान होता क्या है, उसकी चार अवस्थाएं किस प्रकार से रिलेवेंट हैं, चक्र कितने हैं, नाड़ी कितनी कही गई है, और मुख्य रूप से हम बात करें मुद्राएं, तो मुद्राओं की आवश्यकता क्यों है? यदि आसन कर लेते हैं तो मुद्राएं करने की आवश्यकता क्या है? प्राणायाम कर रहे हैं तो मुद्राएं करने की आवश्यकता क्या है? उनकी आवश्यकता के ऊपर भी बल हम देंगे कि उनको समझाएंगे कि वो क्यों रिलीवेंट है मुद्राएं, और मुद्राएं किस किस सूरत में हमें काम आ सकती हैं, और कौन सी मुद्रा आज रिलेवेंट है, कौन सी को हम कहाँ से सीख सकते हैं, क्या उसका बेनिफिट हो सकता है, किस प्रकार से योग को, हठ योग को एक साधना के रूप में लेना है, ना कि एक सामान्य प्रैक्टिस के रूप में आप उसको लें या किसी कंपटीशन की तैयारी के लिए नहीं है। कोई भी ग्रंथ, कोई भी शास्त्र कोई कंपटीशन की बात नहीं करता। ये तो आजकल ज़्यादा विद्वान लोग पैदा हो गए हैं, ज़्यादा ही विद्वान लोग पैदा हो गए हैं। हाँ, कमेंट कर रहा हूँ उन लोगों पे जो इस तरह का कर रहे हैं, मतलब उनको एक कहते हैं ना, कमेंट पास कर रहा है, तो ये कमेंट है उन लोगों के लिए, कॉम्प्लीमेंट नहीं है कि जो आजकल योग को तोड़ने मरोड़ने की, खींचने की और कंपटीशन की चीज़ समझ रहे हैं। आसनों को मुख्य रूप से खींच खींच करके लोगों पे, बच्चों पे लगा लगा के प्रेशर, उनका रबड़ बनाने पे लगे हुए हैं। उनके ऊपर मेरा एक कमेंट था और है और सच्चाई है, कमेंट लगेगा लेकिन है सच्ची ये बात। तो वैसी जो विद्वता है उसको हम कैसे दूर करें, उस मिसकंसेप्शन को कैसे दूर करें, तो आपके सारे मिसकंसेप्शन तभी दूर हो सकते हैं जब मूल टेक्स्ट को पढ़ते हैं। तो जैसे कि हमने पहले कोर्स में कराया योग दर्शन के एक सौ पचानवे सूत्रों को हमने किया, वर्ड टू वर्ड मीनिंग के साथ हमने उसको समझाया। इसी प्रकार हठ प्रदीपिका के पांचों अध्याय, जिसमें चार में योग का संदेश है, पांचवें में योगिक चिकित्सा है, उसको एक एक सूत्र को हम समझाएंगे। एक एक सूत्र को, उस सूत्र में क्या कहा गया है, उसका क्या अर्थ है, भाषा शैली किस प्रकार की है, बहुत सारे कंफ्यूजन लोगों को है, उन सभी कंफ्यूजन को दूर करने का प्रयास करूंगा इस हठ प्रदीपिका के माध्यम से। तो आइए स्वागत करता हूं सभी का जो योग साधक हठ प्रदीपिका जानना चाहते हैं, उसका वास्तविक मर्म जानना चाहते हैं। बहुत सारे लोगों ने खरीदी भी होगी हठ प्रदीपिका, जिसके ऊपर मैंने कमेंट्री की है, तो बहुत सारे लोगों के फीडबैक आए, अच्छा लगा उनको। तो किस प्रकार से साधक तत्व हैं, किस प्रकार से बाधक तत्व हैं, किस प्रकार से आसन है पंद्रह, क्या क्या उनके लाभ हैं, किस प्रकार से हठ योग परंपरा है, किस प्रकार से दस यम हैं, किस प्रकार से दस नियम की बात की गई है, यम नियम की, किस प्रकार से छह षटकर्म है, किस अवस्था में करें, कब करें, किन को करना चाहिए, किन को नहीं करना चाहिए, इन सब बातों को लेकर के आपके सामने आऊँगा। कुंभक किस प्रकार हैं आठ, उन आठों कुंभकों का की आज उपयोगिता क्या है, क्या सारे के सारे कुंभक करने चाहिए या कोई उपयोगी करना चाहिए, किस मौसम में कौन सा करें, किस मौसम में क्यों ना करें, उसके पीछे साइंटिफिक लॉजिक क्या है, क्या कारण है कि भस्त्रिका हम गर्मियों में नहीं करते, क्या कारण है कि हम शीतली शीतकारी और शीतली शीतकारी और चंद्रभेदी प्राणायाम सर्दियों में नहीं करते। तो इनके पीछे जरूर कोई ना कोई कारण है, लॉजिक है। ये हमारे जो प्राणायाम है ये रूटीन में करने के प्राणायाम नहीं है, ये विशेष अवस्था में, यानी कि यदि बीपी लो है तो हम सूर्यभेदी करेंगे, भस्त्रिका करेंगे, यदि आपका बीपी हाई है तो हम शीतली शीतकारी चंद्रभेदी करेंगे। ये एक पर्टिकुलर बॉडी की अवस्था को सम अवस्था में लेके आने के, साम्य अवस्था में। योग कहीं पर भी जा लीजिए, चाहे वो हठ योग हो, चाहे वो गीता हो, चाहे योग दर्शन हो, चाहे उपनिषद हो, चाहे कुछ भी हो, योग का अर्थ साम्यावस्था, समभाव, संतुलन, साम्यावस्था, स्थित प्रज्ञता, ये प्राप्त करना, समाधिस्थ होना। समाधि क्या है? समाधि यही तो है, सम हो जाना, बुद्धि का सम हो जाना, यानी कि हर सिचुएशन में अनुकूल प्रतिकूल अवस्थाओं में सम रहना, अपने बिहेवियर को सही रखना।
परिस्थितियां तो बदलती रहेंगी। <clears throat> तो इसलिए योग हमें सिखाता है, सारे ग्रंथों का भाव सार एक ही है। लोग मिसकंसेप्शन कैसे घुसा देते हैं, कैसे हमें मिसगाइड करते हैं, क्यों? क्योंकि वो टेक्स्ट नहीं पढ़ते। यदि आप टेक्स्ट पढ़ेंगे तो आप हठ प्रदीपिका के वास्तविक स्वरूप को जान पाएंगे। जिस प्रकार से पिछले बैच में हमारे योग दर्शन के जितने भी विद्यार्थी थे, 222 विद्यार्थी थे, उन्होंने योग दर्शन के मर्म को जाना। अब मैं ये नहीं कहता कि वो योग दर्शन के विद्वान बन गए होंगे, लेकिन मैं ये कह सकता हूं कि योग दर्शन को के विषय को लेकर के उन 222 स्टूडेंट्स को कोई भ्रमित नहीं कर सकता, उनको मिसगाइड नहीं कर सकता कि योग दर्शन में ऐसी बात है, ऐसी बात है। वो तुरंत बता देंगे जड़ क्या है, चेतन क्या है, प्रकृति क्या है, पुरुष क्या है, अंतःकरण क्या है, मन क्या है, बुद्धि क्या है, चित्त क्या है, अहंकार क्या है। वो सब कंसेप्ट उनके क्लियर हैं। मोक्ष प्राप्ति क्या है, मोक्ष की अवस्था कैसी होती है, समाधि क्या है, क्या समाधि और कैवल्य में मोक्ष में फर्क क्या है, मुझे लगता है उन सबके कंसेप्ट क्लियर हैं। इतने तो कंसेप्ट क्लियर हैं, लेकिन उनको कोई बहका नहीं सकता योग दर्शन के नाम पे। ठीक इसी प्रकार आपको हठ प्रदीपिका के नाम पे, हठ योग के नाम पे बहुत भ्रमित करते हैं लोग, वो नहीं कर पाएंगे। तो आप एक टेक्स्ट को मूल रूप से जान पाएंगे। मैं नहीं कहता कि आप किसी एग्जाम की तैयारी के लिए करें, हाँ निश्चित रूप से एग्जाम की तैयारी तो होगी। Y C B one level one two three four करना चाहता है, या कोई व्यक्ति NET जे आर एफ करना चाहता है, कोई डिप्लोमा के पेपर देना चाहता है, कोई मास्टर डिग्री के पेपर देना चाहता है, और उसमें हठ प्रदीपिका एज ए सब्जेक्ट है, तो निश्चित रूप से सारे कंसेप्ट क्लियर होंगे। सब्जेक्टिव पेपर हो, ऑब्जेक्टिव पेपर हो, किसी भी प्रकार से हो, वोकेबलरी हो, या मतलब कोई वैसे पूछ रहा हो, वाइवा हो, हठ प्रदीपिका में कोई कंसेप्ट ऐसा नहीं बचेगा जिसका रिप्लाई आप ना कर पाएं। चाहे सब्जेक्टिव रिप्लाई ले लो, चाहे ऑब्जेक्टिव रिप्लाई ले लो, चाहे आपसे वर्चुअल कोई जैसे पूछ करके हम ले लें, तो कोई भी ऐसा कंसेप्ट नहीं छोड़ेंगे जो हठ प्रदीप का आपका क्लियर ना हो, जैसे योग दर्शन को किया। तो जो भी इंटरेस्टेड हैं आइए ज्वाइन करिए हमारे कोर्स को। 28 से शुरू कर रहे हैं, 28 जनवरी शुक्रवार से शुरू कर रहे हैं, और इसके जो डेज रहेंगे वो मंडे, वेनसडे और फ्राइडे, सप्ताह में 3 दिन पढ़ाएंगे, बाकी की छुट्टी रहेगी, तो आप उसको अच्छे से कवर कर सकते हैं, उसको रिवाइज कर सकते हैं अच्छे से। तो जो चाहता है कि मैं इस कोर्स को ज्वाइन करूं, आप मेरे सेम जो नंबर है nine five four one two two four zero four two, उसके ऊपर गूगल पे कर सकते हैं, मात्र नौ सौ रुपये, केवल नाइन हंड्रेड। थर्टी डेज़ का कोर्स है, तीस दिन का। तो आप देखिए इतना सस्ता कोर्स कहीं नहीं मिलेगा आपको। नौ सौ रुपये में हठ प्रदीपिका का पूरा सार समझा देंगे, आपके हाथों से आपके नोट्स बनवा देंगे, आपके हाथों से आपके NET जे आर एफ की Y C B level one two three four की तैयारी करा देंगे, आपके हाथों से आपके डिप्लोमा और मास्टर डिग्री में आपके जो हठ प्रदीपिका की जो इकाई है उसकी अच्छी तैयारी करा देंगे। ये जिम्मेदारी मेरी है। तो एक महीना आप मुझे अपने साथ दें। एक महीने का मतलब यहाँ पे कम से कम सत्तर दिन आपको लगेंगे, क्योंकि आपको अल्टरनेट डेज में है, तो सप्ताह में तीन दिन होगा। तो यदि तीस हैं तो तीस के को आप गुणा करके देखेंगे तो तीन मतलब साठ तो सीधे हो गए, तीस का साठ, और छः हमारे छः सप्ताह हो गए तो छः संडे हो गए, तो छियासठ सड़सठ दिन हमारे लगेंगे इस कोर्स को पूरा होने में। आपको फुल टाइम रहेगा, फुल अच्छे से आप उसको तैयारी कर सकते हैं। तो दावा करता हूँ कि हठ प्रदीपिका आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। बाकी किसी एग्जाम को पास करने की ना जिम्मेदारी ली थी, ना है, ना लूँगा, लेकिन आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, कोई मिसकंसेप्शन आपका नहीं रहेगा, दूसरा कोई मिसकंसेप्शन आपके दिमाग में नहीं घुसा पाएगा हठ प्रदीपिका को लेकर के। और जो व्यक्ति योग दर्शन ज्वाइन करना चाहते हैं उसका बैच हम 25 से शुरू कर रहे हैं, तो दो बैच अब पैरेलल चलेंगे। योग दर्शन चलेगा ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे, हठ प्रदीपिका चलेगी मंडे, वेनसडे, फ्राइडे। तो ये हमारे दो कोर्स चलेंगे अभी। 9 से 10 रात को इसका टाइम रहेगा, nine to ten P M Zoom app पे रहेगा। जो बाई चांस कोई आप ट्रैवल कर रहे हैं, कोई कहीं गए हुए हैं या कोई बिजी आपका स्केड्यूल है, आप क्लास अटेंड नहीं कर पाए हैं, तो उसकी रिकॉर्डिंग भी प्रोवाइड करवा दी जाएगी। लेकिन रिकॉर्डिंग कम मांगने की कोशिश करना, वही रिकॉर्डिंग दी जाएगी जो आपका अनफॉर्चुनेटली आपका जो सेशन मिस हुआ है, ठीक है। ये नहीं है कि सारी की सारी रिकॉर्डिंग आपको उपलब्ध कराई जाएंगी। वैसा किसी को जानना तो इस यूट्यूब पे चैनल पे जाइए, मेरा सारा हठ प्रदीपिका मेरी फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मैंने बताया है, लेकिन वो मुख्य बिंदुओं को लेकर के मैंने बताया है, मेन मेन सब्जेक्ट को लेकर। पूरा योग, पूरी Hathpradipika with concept, with logical aspect को लेकर के, उसमें जो ऐसे बहुत सारी विरोधाभासी जो चीज़ें हैं उन सबको क्लियर करते हुए, एक एक श्लोक को क्लियर करते हुए जो है वो ये रहेगा, क्योंकि ये पेड कोर्स है, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो उसमें कुछ तो फ़र्क होता है। और चूंकि हम टीचर हैं, प्रोफेशन पैशन एक ही है, तो अभी उसकी कॉस्ट तो लेनी पड़ेगी। और ये कॉस्ट इतनी है कि गरीब से गरीब छात्र भी इस कॉस्ट को आराम से दे सकता है। और योग दर्शन में भी मैंने देखा बढ़ चढ़ के किसी ने कोई आपत्ति नहीं की, सब कह रहे कि फ़ीस बहुत सस्ती है, लेकिन सस्ती है, लेकिन आप सब लोगों को उद्देश्य है मेरा कि आप सब लोगों को रियल नॉलेज, रियल जो फैक्ट हैं उसके, उसको किस तरह से प्रैक्टिकल लाइफ में आप इम्प्लीमेंट कर सकते हैं उन चीज़ों को, ये मेरा ध्येय है आप लोगों को पहुंचाने का। तो पैसा मैटर नहीं करता, money doesn't matter, education matter करती है। और सही राइट एजुकेशन जो है वो सब तक पहुंचनी चाहिए, रियल नॉलेज जो है वो पहुंचना चाहिए, और जो फेक जानकारी है या कि यानी कि लैक ऑफ नॉलेज है उसको कंडम करना है। इसी उद्देश्य के साथ आपको ये इन्फॉर्मेशन का वीडियो लेकर के आया हूँ, तो ज्वाइन करिए, सबका स्वागत करता हूँ हृदय से। और जिन लोगों ने 40-50 लोग ऑलरेडी ऑलरेडी इनरोल हो चुके हैं, ये उन सबको धन्यवाद देता हूँ और आने वालों का बाहें फैला करके स्वागत कर रहा हूँ। आप आइए और आपको अच्छा लगेगा निश्चित रूप से। मैं आपसे सीखूंगा, आप मुझसे सीखिए। और इसी प्रकार हठ प्रदीपिका को बेहतरीन कोर्स हम डिजाइन किया है, तो उस योगदर्श हठ प्रदीपिका के कोर्स में आप आइए, ढेर सारी शुभकामनाएं आपको। आप स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और योग दर्शन हठ प्रदीपिका के कोर्स में आइए। योग दर्शन में आना चाहता है वो 25 से आ सकता है, उसका भी वीडियो डाला। तो सेम है, गूगल पे सेम है, nine five four one two two four zero four two, पचानवे इकतालीस बाईस चालीस बयालीस। बाकी इस वीडियो के थंबनेल पे आप जो पोस्टर देखेंगे उसमें सारी डिटेल है, बैंक अकाउंट की भी डिटेल है, आप कोड को स्कैन करके देना चाहे वो भी है, पेटीएम भी है, सारी चीज़ें हैं। तो बहुत इजी है। और आ, ये कहें कि हठ प्रदीपिका आपके द्वार, योग दर्शन आपके द्वार, तो योगिक ग्रंथ आपके द्वार आ रहे हैं और आप इस मौके को चूकिएगा नहीं। आइए और स्वागत है आप सबका। आ, और इन्फॉर्मेशन हो गया, 9 से 10 कोर्स का टाइम रहेगा आपका, मंडे वेनसडे फ्राइडे रहेगा और नोट्स आप खुद बनाएंगे। और हाँ, लास्ट में ई सर्टिफिकेट सबको इशू किया जाएगा। जो इस कोर्स को सक्सेसफुली कंप्लीट करते हैं उनको ई सर्टिफिकेट हठ प्रदीपिका जब समाप्त होगी उस दिन सबको उनकी ईमेल आईडी पे हम अपनी तरफ से, सोसाइटी की तरफ से, योग परिवार सोसाइटी की तरफ से उनको हठ प्रदीपिका के एक महीने के कोर्स का विद डिटेल आपको सर्टिफिकेट भी इशू करेंगे। ये एक एडिशनल बात थी, क्योंकि हमने योग दर्शन का किया उसका भी हमने सबको सर्टिफिकेट इशू किया है। तो आइए, स्वागत है आपका। जानकारी सारी हो गई है। और भी कोई जानकारी चाहिए, मोर डिटेल आपको चाहिए तो nine five four one two two four zero four two पे संपर्क कर सकते हैं, मैसेज कर सकते हैं मुझे, या फिर इस वीडियो के कमेंट में भी आप कुछ लिख सकते हैं जो आपको चाहिए जानकारी, आपको जानकारी प्रोवाइड की जाएगी। तो जल्दी आइए, 40 लोग ऑलरेडी हो चुके हैं, तो आप कौन सा नंबर आपका आएगा देखने वाली बात है। जल्द आइए, 28 से शुरू है तो 27 तक आप जितने लोग आना चाहते हैं सबका बाहें फैला करके स्वागत करता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, सबको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, नमस्ते।